सेंटर में आना चाहिए। तो सेंटर में जौन सी ये ट्यूब में जिसके अंदर एयर बबल प्रेजेंट होता है उसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल बबल ट्यूब। ठीक है, क्लियर है। और उसके बाद ये इसके 90 डिग्री पे जो छोटी ट्यूब होती है उसको बोलते हैं क्रॉस बबल ट्यूब या ट्रांसवर्स बबल ट्यूब। ये लगी हुई है ट्रांसवर्स या क्रॉस बबल ट्यूब। ठीक है जी। ये जो सा टेलीस्कोप होता है, ये जो पुराने टाइप के डम्पी लेवल है, ये एक्सटर्नल फोकसिंग होता है। मतलब जब हम इसका फोकसिंग स्क्रू रोटेट करते हैं तो ये एक्सटेंड कॉन्ट्रैक्ट होता है, बड़ा और कम होता है लेंथ में। एक्सटर्नल फोकसिंग होती है, एक्सटर्नली हमें दिखता है कि ये एक्सपेंड कर रहा है या कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो वो चीज उसको हम बोलते हैं एक्सटर्नल फोकसिंग टेलीस्कोप। समझ गए? दो तरह के टेलीस्कोप होते हैं, एक इंटरनल फोकसिंग होते हैं, एक होते हैं एक्सटर्नल फोकसिंग।
Yes sir.
जो इंटरनल फोकसिंग होते हैं, जब हम उसके फोकस स्क्रू को यूज करके उसको फोकस करते हैं तो उसके अंदर टेलीस्कोप की मूवमेंट हमें नहीं दिखती, वो इंटरनली मूवमेंट होती है, तो उसे हम बोलते हैं इंटरनल फोकसिंग टेलीस्कोप। इसके अंदर क्या है, ये पुराने टेलीस्कोप हैं, तो इसके अंदर जब हम फोकसिंग स्क्रू को मूव करते हैं तो जब इसकी, तो उस समय इसकी मूवमेंट भी होती है, तो उसको वो एक्सटर्नली हमें दिखती है मूवमेंट, वो होती है एक्सटर्नल फोकसिंग टेलीस्कोप। ठीक है, क्लियर है। अब जनरली, अब जल्दी से इसको देख लो, different parts and functions. Foot screws, foot screws मैंने आपको बता दिया। फुट स्क्रूज क्या होते हैं, there are three foot screws, तीन फुट स्क्रू होते हैं जो कि Levelling हेड के नीचे प्रोवाइड किए जाते हैं। अब फंक्शन फुट स्क्रूज का क्या है कि टेम्पररी एडजस्टमेंट करनी है, with the help of foot screws instrument को लेवल किया जाता है, डम्पी लेवल को लेवल करा जाता है, उसकी टेम्पररी एडजस्टमेंट करी जाती है। ठीक है, नेक्स्ट है Levelling हेड। Levelling हेड मैंने आपको बताया था, Levelling हेड फुट स्क्रूज के ऊपर होता है, ये Levelling हेड है और इसके अंदर एक ट्राई ब्रश प्लेट लगी होती है। It consist of, ये लिखा देखो tri brush plate, tri brush plate होती है and with the help of this plate centering करी जाती है। वो आप जब टेम्पररी एडजस्टमेंट करोगे तब आपको पता लगेगा। नेक्स्ट आ गया मैग्नेटिक कंपास। मैग्नेटिक कंपास मतलब प्रिज्मेटिक कंपास, वही प्रिज्मेटिक कंपास है जो ये लगी हुई है नीचे, ये वाली जो इस डायग्राम में यहाँ शो करी गई है, ये सर्कुलर कंपास, ये सर्कुलर कंपास। अब ये जो कंपास है it consist of prismatic compass, वही प्रिज्मेटिक कंपास जो हमने पढ़ी थी पहले कंपास Surveying-1 में, वही है। और and is use to take bearing of line, इसका काम आपको पता ही है, बेरिंग लेनी है लाइन की, होल सर्कल बेरिंग, तो वो इसका काम होता है प्रिज्मेटिक कंपास का। नेक्स्ट आ गया टेलीस्कोप। टेलीस्कोप आपको पता ही है, it consist of external focusing telescope. अब ये पुराने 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 लेवल हैं तो यहाँ एक्सटर्नल फोकसिंग ही लिखा हुआ है, पर इंटरनल फोकसिंग भी आते हैं, यहाँ कॉलेज में भी है, आपने देखा होगा, जो जिनकी मूवमेंट नहीं दिखती। तो ये क्या है, ये एक्सटर्नल फोकसिंग टेलीस्कोप है। इसके अंदर क्या है, एक आईपीस होता है जिससे हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट देखते हैं। आईपीस के अंदर एक डायफ्राम लगा होता है और उसके एडजस्टमेंट स्क्रू भी लगे होते हैं। उसके अंदर एक वर्टिकल क्रॉस वायर भी लगी होती है और ऑब्जेक्ट ग्लास होता है दूसरी साइड पे, उससे हम ऑब्जेक्ट देखते हैं। फोकसिंग स्क्रू फॉर फोकसिंग, हाँ इसमें फोकसिंग स्क्रू भी लगा होता है ताकि हम अपने टेलीस्कोप की फोकसिंग कर सकें। नेक्स्ट आ गया लॉन्गिट्यूडनल बबल ट्यूब। अब लॉन्गिट्यूडनल बबल ट्यूब क्या है, ग्लास का बना होता है, कर्व शेप का होता है। It is filled with, इसके अंदर अल्कोहल हो सकती है, ईथर हो सकती है या मिक्सचर हो सकता है, और इनके बीच में एक एयर गैप होता है। इस ट्यूब के ऊपर ग्रेजुएशन होती हैं, एक ग्रेजुएशन की लेंथ कितनी होती है, दो एम एम। ये नहीं आपको इतना इंपॉर्टेंट, आपके सिलेबस में नहीं है ये।
उसके बाद नेक्स्ट आ गया transverse bubble tube. Transverse bubble tube cross section में होती है लॉन्गिट्यूडनल बबल ट्यूब के, मतलब परपेंडिकुलर होती है, it is perpendicular to the longitudinal bubble tube. Clear है डम्पी लेवल सबको? अब अगला देखते हैं, अगला क्या है स्टूडेंट, नेक्स्ट जो हमने नेक्स्ट टाइप ऑफ लेवल देखना है, ये सब आपकी बुक्स की फोटो है, आपने बुक्स में से पढ़ लेना है अच्छी तरह से, जो मैं कल फोटो दिखा रहा हूँ मतलब आपने डिटेल में बुक में से पढ़ लेना है।
Yes sir.
अब ये वाई लेवल है, वाई लेवल भी जैसा कि इसका नाम पता लग रहा है, वाई नाम में इसका क्या लिखा है, W Y E, Y level, मतलब इसको हम क्या करते हैं, वाई, वाई इंग्लिश का अक्षर होता है वाई, तो इसमें उसकी इंपॉर्टेंस आती है वाई की। अब इसको वाई लेवल क्यों कहा जाता है, क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसके अंदर जो टेलीस्कोप होता है, ये टेलीस्कोप दिख रहा है सबको, ये टेलीस्कोप दिख रहा है सबको, ये टेलीस्कोप दिख रहा है सबका, इसका वाई लेवल का सबको।
Yes sir.
ये जो टेलीस्कोप है ये वाई फ्रेम के ऊपर सपोर्ट होता है, मतलब ये देखो, ये वाई क्लिप दिख रहा है सबको, वाई क्लिप, ये वाई क्लिप दिख रहा है। अब ये देखो, ये यहाँ से शुरू कर लो ऐसे, फिर यहाँ आ जाओ ऐसे, और फिर ऊपर चल जाओ ऐसे, और इसके नीचे ये इसकी वर्टिकल, ये वाई की शेप बन गई इंग्लिश के वाई की। फिर देखो ये ऐसे, फिर उसके बाद ऐसे, उसके बाद ऐसे, और उसके बाद नीचे ये वर्टिकल, ये वाई बन गया इंग्लिश का वाई।
Yes sir.
तो अब देखो फिर दोबारा दिखा रहा हूँ, ये यहाँ से ऐसे, फिर ऐसे, ये ऊपर वाला हो गया, उसके बाद नीचे इसका ये, ये वाई बन गया। तो ये वाई सपोर्ट के ऊपर इसका टेलीस्कोप सपोर्टेड होता है, इसलिए इसको हम वाई लेवल कहते हैं। बाकी सारा कुछ सेम है डम्पी लेवल की तरह। क्या है देखो ध्यान से, एक जगह से शुरू कर लेते हैं नीचे से। सबसे पहले ट्राइपॉड स्टैंड है, इसको ट्राइपॉड स्टैंड के ऊपर फिक्स करते हैं। Levelling हेड लगा है, Levelling हेड के अंदर ट्राई ब्रश प्लेट लगी है, नीचे ये फुट स्क्रू लगे हैं, तीन फुट स्क्रू लगे होंगे। ये इसकी इंटरनल अरेंजमेंट है, टेंजेंट स्क्रू लगा है, क्लैंपिंग स्क्रू लगा है। इसका हमें टेम्परेरी एडजस्टमेंट में इतना नहीं देखते। ये इसकी वर्टिकल सपोर्ट है। उसके बाद ये इसका वाई फ्रेम है। वाई फ्रेम के अंदर क्या है, यहाँ पे ये वाई क्लिप लगे हुए हैं, ऊपर वाई क्लिप। अब इस वाई फ्रेम ने के अंदर ये बबल ट्यूब भी लगी है, लॉन्गिट्यूडनल बबल ट्यूब यहाँ भी लगी है, ये ऊपर भी लगी हुई है longitudinal bubble tube dumpy level की तरह। अब इसके अंदर क्या है, ये टेलीस्कोप जौन सा है वो सपोर्ट किया गया। टेलीस्कोप जौन सा है, इसकी ये आई पीस है, इसके अंदर ये डायफ्राम लगा हुआ है, डायफ्राम के साथ डायफ्राम एडजस्टमेंट स्क्रू लगे हुए हैं। उसके बाद ये क्या है, ये इसका रे शेड या ऑब्जेक्ट ट्यूब। अब देखो रे शेड क्या होता है, रे शेड होती है कलर, जैसे सपोज कर लो ऐसे ऑब्जेक्ट को बाइसेक्ट करना है या आप बहुत धूप में काम कर रहे हो तो आपको स्टाफ नहीं दिख रहा, तो कलर्ड ग्लास लगा होता है, उसको बोलते हैं रे शेड। उससे क्या होता है, रीडिंग दिख जाती है। उसके बाद नेक्स्ट आ गया ये फोकसिंग स्क्रू। ये फोकसिंग स्क्रू वही है फोकस करने के लिए, एक्सटर्नल फोकसिंग ही होती है जनरली, ये पुराने तरीके के लेवल है, तो ये एक्सटर्नल फोकसिंग ही होती है। और ये वाई लेवल हो गया, ये इसका टेलीस्कोप लगा हुआ है। बाकी सारी कंस्ट्रक्शन सब कुछ सेम है, सारा कुछ सेम डम्पी लेवल की तरह है। फर्क इतना है कि इसको जो टेलीस्कोप को सपोर्ट किया गया वो वाई फ्रेम के ऊपर सपोर्ट किया गया है, जो कि खुल भी जाता है, ये खुल भी जाता है। तो इसको हम क्या करते हैं, इसको हम वाई, वाई लेवल कहते हैं।
क्लियर है? क्लियर है सबको ये वाई लेवल?
हाँ जी सर।
यस सर
अब तीसरा लेवल कौन सा है? रिवर्सिबल लेवल। इस ये भी सारा कुछ सेम है। रिवर्सिबल लेवल में क्या होता है, देखो सपोज कर लो जैसे ये डंपी लेवल है, ये डंपी लेवल दिख रहा है। रिवर्सिबल लेवल में हम क्या करते हैं, रिवर्सिबल लेवल में टेलीस्कोप निकल जाता है, टेलीस्कोप को निकाल देते हैं और आगे वाला हिस्सा पीछे कर लेते हैं, पीछे वाला हिस्सा आगे कर लेते हैं, और ये रिवर्स में यूज हो सकता है, इसलिए इसको हम रिवर्सिबल लेवल कह लेते हैं। बाकी सारा कुछ सेम है। Reversible level, in this level the telescope can be reversed, that is it can be taken out. उस टेलीस्कोप को बाहर निकाला, कैसे बाहर निकाला? स्क्रू लूज करने के बाद, और उसकी डायरेक्शन चेंज कर दी, इंटरचेंज कर दी, तो उसको हम उस तरीके से भी यूज कर सकते हैं, तो उसको बोलते हैं रिवर्सिबल लेवल। रिवर्स हो जाता है ये। इन, इन, इनको हम निकाल के दोबारा नहीं यूज कर सकते, उल्टा यूज नहीं कर सकते। रिवर्सिबल लेवल को हम उल्टा यूज कर सकते हैं, समझ गए
बट सर ये बैक साइड को घूम भी तो जाता है।
स्टूडेंट? वो देखो बैक साइड में जो घूम जाता है वो ठीक है, कभी-कभी क्या होता है हमें रिवर्स करना पड़ता है। आगे जब आप प्रैक्टिकल प्रॉब्लम देखोगे तो कभी-कभी हमें क्या करते हैं, लेवल को, जैसे आप लेवल को सिर्फ और सिर्फ हॉरिजॉन्टल प्लेन में घुमा सकते हो, समझ रहे हो बात को? आप लेवल को हॉरिजॉन्टल प्लेन में घुमा सकते हो।
हाँ जी।
अगर मैं कहूं कि मुझे लेवल को वर्टिकल प्लेन में घुमाना है, मतलब कि वर्टिकल डायरेक्शन में घुमाना है उसे, फिर क्या कर लोगे? समझ रहे हो
मतलब इसको हम अप डाउन नहीं कर सकते सिर्फ रोटेट कर सकते हैं।
भाई? Up down, up down, up down करने के लिए वहां पर इसके प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस आती हैं रिवर्सिबल लेवल्स की। वो ये आपके प्रैक्टिकल अगर सर कराएंगे ठीक है, वैसे रिवर्सिबल लेवल आपके सिलेबस में है, प्रैक्टिकल ही नहीं है आपके सिलेबस में। जब सपोज कर लो कोई, आपने सपोज करो कोई ऐसी चीज बाइसेक्ट करनी है जिसकी हाइट बहुत ही ज्यादा है, मतलब कोई आपका बिजली का खंभा हो गया, बिजली का खंभा आपने उसकी टॉप की हाइट करनी है, फिर आपको अपना लेवल टिल्ट करना पड़ेगा। आप इतनी ऊंचा ट्राइपॉड स्टैंड है कि आप बिजली का खंभा डायरेक्ट रीडिंग पढ़ लोगे?
नो सर
तो वो प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस होती हैं।
हाँ जी सर।
प्रैक्टिकल में अगर आपके होगा तो आपको कराएंगे सर, वो होते हैं रिवर्सिबल लेवल, समझ गए? नेक्स्ट आ जाते हैं स्टूडेंट, नेक्स्ट है कुशन लेवल। कुशन लेवल में क्या होता है? कुशन लेवल में देखो, उस, अभी देखो ये भी इसीलिए बनाया गया है। क्यों बनाया गया कुशन लेवल? कुशन लेवल में क्या होता है, आई पीस को निकाल के हम ऑब्जेक्ट लेंस में फिट कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट लेंस को निकाल के हम आई पीस में फिट कर सकते हैं। समझ गए बात को? लेंस ही बदल दी, ये भी रिवर्स ही हो गया।
सर ये भी रिवर्स ही हो गया।
पर ये प्रैक्टिकली ये क्यों चीजें बनाई गई हैं, जब प्रैक्टिकली प्रॉब्लम्स आती हैं तो उस हिसाब से ये चीजें बनाई गई हैं। जब आई पीस को निकाल के हमने ऑब्जेक्ट लेंस में लगा सकते हैं और ऑब्जेक्ट लेंस को निकाल के हम आई पीस में लगा सकते हैं, ऐसा लेवल हो जाए तो उसे बोलते हैं कुशन लेवल, समझ गए?
In this eyepiece and object lens can be interchanged.
ठीक है सर।
ये जो आप पूछ रहे हो वो प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस है, वो अगर प्रैक्टिकल में आपको कराएँगे तो कराएँगे, ये थ्योरी में नहीं है आपके, प्रैक्टिकल में भी नहीं है, मुझे पता है प्रैक्टिकल में भी नहीं है, ठीक है। बस आपकी ये इतना ही है आपके सिलेबस में, आपको पता होना चाहिए रिवर्सिबल लेवल क्या होते हैं, कुशन लेवल क्या होते हैं।
सर वो तो सर अगर हम हॉरिजॉन्टली भी रोटेट कर देंगे सर तब भी हो जाएगा सर, इंटरचेंज हो जाएगी सर इनकी।
स्टूडेंट जब टिल्ट करेंगे, टिल्ट में कैसे करोगे, मैं बोल रहा हूँ अगर लेवल को एंगल में करना है।
Yes sir.
आगे देखते हैं, आगे देखो ये टिल्टिंग लेवल होता है, इससे थोड़ा पता लगेगा आपको टिल्टिंग लेवल। टिल्टिंग लेवल को क्या कहते हैं हम, आईओपी लेवल कहते हैं, इंडियन ऑफिस पैटर्न लेवल, ठीक है। थोड़ा डिटेल देखो, IOP Indian office pattern level. अब ये लेवल इसलिए बनाया गया स्टूडेंट, अगर सपोज कर लो कोई हमने स्लोप लगानी है या कोई टिल्ट करना है, मतलब कोई वाटर सप्लाई की लाइन है, कोई ग्रेडियंट समझते हो, ग्रेडियंट, ग्रेडियंट स्लोप, ग्रेडियंट समझते हो, मेरी आवाज आ रही है?
Yes sir.
ग्रेडियंट, ग्रेड, हाँ वही स्लोप ग्रेडियंट।
तो स्लोप को ही कहते हैं।
सपोज कर लो आपने ऐसे निशान लगाने हैं, कोई स्लोप पे लगाने हैं सपोज कर लो, तो उसके लिए हमें कौन सा, उसके लिए हमें <clears throat> ये टिल्टिंग लेवल यूज किए जाते हैं। इसमें फर्क क्या है देखो, इसमें क्या है, पहले शुरू से देखते हैं। नीचे ट्राइपॉड स्टैंड लगा होता है, ये Levelling हेड लगा होता है, ये ट्राइब्रश प्लेट है Levelling हेड की, ये फुट स्क्रू लगे हुए हैं, ये, ये इसका सारा Levelling हेड, इसके अंदर क्या है, ये टेलीस्कोप लगा, आई पीस लगा, डायफ्राम लगा, longitudinal bubble, cross bubble, object glass. इसके अंदर जो मेन चीज लगी है वो ये लगी है टिल्टिंग स्क्रू, माइक्रोमीटर स्क्रू, ठीक है। ये दिख रहा है सबको, ये काले वाला बड़ा सारा, ये माइक्रोमीटर स्क्रू है।
हाँ जी हाँ जी।
इसने क्या करना है स्टूडेंट, जब हम इसको रोटेट करेंगे इसने आपका लेवल एंगल पे घुमा देना है वर्टिकल प्लेन में। जो आप डंपी लेवल चलाते हो वो सिर्फ और सिर्फ आप हॉरिजॉन्टल प्लेन में घुमा सकते हो, उसको आप वर्टिकली नहीं उसको घुमा सकते, घुमा सकते हो।
हाँ जी सर।
इसने क्या करना है, आपका लेवल ऐसे टेढ़ा कर देना है वर्टिकल प्लेन में माइक्रोमीटर स्क्रू से। तो।